सबसे जादा हम लोग discussion करेंगे DHA के उपर और EPA के उपर आपने अक्सर लोगों को कहते हैं सुने ने फिश खानी चाहिए फिश हेल्दी है सुने वही मेरे पास फिश में या सी फूड में कौन सा फैटी एसिड है that is DHA and EPA अक्सर लोगों को सुने ने टूना फिश बहुत हेल्दी है वही उस टूना फिश के अंदर आपके पास है DHA और EPA अब मेरे पास जी रह गया अलफा लाइनो लिनिक एसिड का सोर्स भी देख लेते हैं वही इसका आपके पास जो सोर्स है that is the plant oil अच्छा किस किसम के plants के हम बात करें plants के कौन से parts की बात करें oil भी तो different parts से निकालते हैं न flex seeds के अंदर है ठीक है soya bean के अंदर है इसके इलावा यह canola oil के अंदर है clear यह आप लोग ने बात याद रखनी है लेकिन जी हम लोगों का जो part of discussion है that is the DHA and EPA बच्चो अब जी हम लोग अपने book के text के तरफ आते हैं यहाँ पर mention है के we are going to use omega-3 fatty acids omega-3 fatty acid आपने अभी study किया this is the polyunsaturated fatty acid अच्छा यह जो polyunsaturated fatty acid है इसका काम क्या है इसने आपके patient के triglyceride level को low करना है ठीक है अब जी इसका mode of action next line में एक line के अंदर इदर mention है that is के यह क्या करते है they will inhibit the formation formation कहाँ पर रहे है liver liver बना रहा आपका very low density lipoprotein याद उसके अंदर nascent very low density lipoprotein थी release हुई थी आपके liver ने formation करनी है very low density lipoprotein की और triglycerides की आपके omega 3 fatty acid ने क्या किया इन दोनों प्रोडक्ट्स की synthesis को inhibit कर दिया यहाँ पर आगया आपके पास इसका mode of action अगें जो मैंने आपको भी थोड़ दर पहले बात बताई थी आपका ओधर ना आगे mention कर दिया कि आपके पास यह जो fatty acid है न गाधिस दिय एचे एंड श्वक्रियर अंज is the EPA इसका आपके पास ऑंद है आपके पास है इंग आतिस को सबस्क्राइब यह आपके पास अगया और पास हागया शॉर्स different companies हैं बहुत इंपोर्टेंट आपने एक नाम सुने रहे हैं दो वाइटामिन कंपनी के आपके पास यहां पर प्रोड़क्ट है ओमेगा-3 फिश ऑई इसके अंदर देखके मुझे बताओ और कंपोजिशन में कौन से दो ओमेगा-3 fatty acids प्रेजंट हैं दी एचे एंड एपीए ओके जी नेक्स्टी न्यूट्री फेक्टर आपके पास एक वेल नोन कंपनी है इसके ब्रैंड का क्या नाम है इदर नो और मेगा थाउजंड मिन्स थाउजंट मिलीग्राम की कोई इसमें EPA और DHA combinations में ही आपको मिल रहे हैं अब यह जी यह जो आपको market में product मिल रही है इसकी dosage form कैसी है वही मेरे पास soft gel capsules हैं जो आप लोगों ने पढ़े हैं ना soft gel capsules हैं उसके composition आप लोगोंने बहुत अच्छे से पढ़ी है उसके अंदर यह oil filled है ठीक है अब जी इस packing के अंदर you have a 30 soft gel capsules यह जो products हैं यह आपके पास food supplement है ठीक है food से तो हम लें इतना नहीं ले सकते तो मैंने यह food supplement ले लिया देन आपके पास next company sunshine nutrition अच्छा इसमें जी इसके उपर भी लिखे that is omega-3 950 mg यह भी omega-3 fatty acid है और लिखे इसके अंदर जो उसकी composition है that is 950 यानि कि मेरे जहन में आते है इसके अंदर total count करके 950 DHA और EPA होना चाहिए साथ में composition देखो इसमें कितना EPA है आपका जो पूरा capsule है उसका weight calculator अदर करके डालती है जब मैं बात करूंगे ना per serving इसके अंदर इतनी dose है तब मैं actual dose की बात कर रही हूंगी ठीक है अब जी इसके अंदर मैंने अगर per serving मैंने for example कह दिया this is 900 mg soft gel capsule पर मैंने अंदर लिखे per serving 8 mg के एक serving के अंदर इतने mg मेरे पास actual जो quantity है अब देखो मैंने करना soft gel बास लोग करते है पूरे का पूरा weight calculate करके इसके अंदर इतना है अब देखो पूरे का पूरे कौन कौन से ingredients आजेंगे जारे उसके composition के सारे ingredients जो मिलके soft आपके capsule को बना रहे है वो आ रहे हैं देखो इंग्रेट्स कौन से इसके अंदर आप लोग अच्छी ताना पड़े हैं आपके पास इसके अंदर आप जी यह बास लोग ऐसे सारे components को combine करके इसका net weight आपको लिख कर दे देते हैं important thing is कि आपके पास यह fish oil है ना तो capsule के अंदर आये smelly हो सकता ना bad taste हो सकता ना थीक है आप इसको store कहां पे करना है storage condition इसके अंदर mention है आपने इसको store करना है below 25 degree आप ठीक है आपने यहाँ पर इसको store कर दिया और आपने इसको direct sunlight से बचाना है heat और moisture से बचाना है clear यह भी इसकी storage आप लोग उने याद रखनी है अब जी मैं और companies देख थी हूँ for example मैं sunshine discuss करी थी मैंने इसी की देख ली जी flexed seed oil मैंने भी बताया ना flexed seed के अंदर क्या था alpha linolenic acid था ना अच्छा जी यह flexed seed oil है और company ने कहे है यह जो मेरे पास packing है इसके अंदर आपको मिलेगा omega 3 fatty acid omega 6 fatty acid and omega 9 fatty acid हम लोग पहले ही discuss कर चुके हैं के 3 और omega 6 fatty acid आपके पास poly unsaturated fatty acids है जबके 9 is the mono unsaturated fatty acid यह बही इस तरहां से भी आपके पास composition आगी तो बही मैंने omega 3 fatty acid के तो uses देख ली हैं तो आखर omega 6 fatty acid के uses क्या हैं बचो omega 6 fatty acid भी आपके पास essential fatty acid ही है अब आप इनकी packing देखोंगे ना different companies की packing दोखोंगे उसके उपर लिखा होगा कि जब मैं omega 6 की बात करूं उसकी example है gamma linolenic acid that is essential fatty acid अब जिसके अंदर आपको मिलेगा क्या इसके इसकी significance क्या है बेसेकिर इसकी significance क्या है कि stimulate करेगा आपके skin की growth को आपके hairs की growth को आपकी bones की health को maintain करेगा आपके reproductive system को healthy मनाएगा बही यह सारी detail है लेकिन इस detail को पर फिलाल हम लोग नहीं जाने हैं कि यह सारे जो आपके systems हैं इनको maintain कर गया यह याद रख लो देन जी मैं आ जाती हूं omega 9 fatty acid पर omega 9 fatty acid मेरे पास क्या है भी मैंने बताया that is mono unsaturated fatty acid omega 9 fatty acid omega 9 fatty acid रह गया हम लोगों के पास जो omega 9 fatty acid है मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया this is mono unsaturated fatty acid अच्छा अब omega 9 fatty acids के बारे में अगर मैं discuss करूं तो इसका source क्या है सबसे पहले source पे जाने से पहले देख लो मैंने आपको बताया this is partially essential fatty acid ऐसे discuss किया ना मैंने इसका source क्या है partially essential अगर मैं कह रही हूं human body के अंद आ जाते हैं आपके पास animal source भी आ जाता है इसके इलावा क्योंके partially essential fatty acid है endogenously synthesize होता है human body के अंदर भी लेकिन इतनी quantity में synthesize नहीं होता कि आपकी body की needs को compensate कर सके इस वजह से जी मुझे इसको exogenous sources को लेना पड़ जाता है ठीक है अब जी इसके फाइदे क्या है मैंने omega 3 fatty acids का discuss क कर लिया के plague formation को inhibit करेगा कैसे करेगा because मैंने इसका देखा के this will inhibit the formation of very low density lipoprotein and the triglycerides मैंने omega 6 से discuss कर लिया क्या आपके bones skin hair और आपके reproductive system के health को maintain करते हैं रह गया जी मेरे पास omega 9 fatty acids market में यह कंतीनों के combinations मिल रहे हैं आखर omega 9 fatty acids का क्या फाइदा है मेरी बुक में नहीं mention लेकिन जी throughout मैं google करूं research articles पढ़ूं तो उसके अंदर मुझे मिलता है यह जो omega 9 fatty acids है यह भी plague formation को plague build up को inhibit करता है eliminate करता है तो heart patients के लिए अच्छा हो गया अगर मैं यह लूँगी तो heart attack और stroke के chances कम होंगे इसके claims भी वैसे हैं जैसे omega 3 fatty acids के हैं अब जी एक और एक और इसका claim that is very important वो यह है कि यह insulin resistance को कम करता है तो अच्छी बात है ना कि अगर मेरा patient अक्सर मेरे diabetic patient hyperlipidemia के patients भी होते हैं तो मेरे omega 9 fatty acids का claim ही यह है कि plague build-up को भी eliminate करता है inhibit करता है दूसरी बात ही insulin resistance को reduce करते हैं यह दो इसके claims आपके पास आगे energy level enhance करते हैं ठीक है इसके लावा क्या करते है mood mood को enhance करते है player अच्छे mood की तरफ लेकर जाते है एक और इसका benefit क्या है it will improve the memory क्योंकि memory improve करता है तो जब यह omega 9 fatty acids की significance बढ़ोगे तो उसके अंदर आप लोग देखोगे this will improve the memory this will improve the memory performance in patients of Alzheimer's disease उनमें भूलने की बिमारी होती है न तो वो patients भी इसको as a supplement कर रहे होते हैं clear बच्छों अपनी slide की तरफ आजो हम discuss करने जाने कि कितनी dose मैंने omega 3 fatty acid की अपने patient को देनी है अच्छा अब इसमें यह है कि मेरे पास कोई hard and fast rule नहीं है कि जिसे हम लोगे पास क्यों सी ड्रॉक्स के लिए आते है ना कि इतनी ही drug देनी है आपने लेकिन फिर इस हैं कि आप इतना अपने patient को कुछ groups हैं associations है according to them कि आप इतनी dose अपने patient को दे सकते हैं कितनी dose दे सकते हैं सबसे पहले तो बुक की तरफ देख लेते हैं बुक में लिखा हुए 4 grams approximately 4 grams of marine derived omega 3 polyunsaturated fatty acids क्या करेगा अगर आप 4 grams यानके 4000 miligram की बात करी हूँ क्या 400 miligram की 4000 miligram अगर मेरा patient 4000 miligrams या 4 grams ठीक है इतनी omega 3 fatty acid लेता है कौन सा fatty acid इधर मैं combination की बात करी हूँ DHA और EPA का combination अगर मैं 4 grams या 4000 miligrams लेती हूँ तो बही यह आपके serum triglyceride level को 25 तो 35% reduce कर देगा लेकिन अच्छा एक और benefit क्या होगा? High density lipoprotein cholesterol के level को भी increase कर देगा good cholesterol है ना लेकिन एक गलत काम के है it will increase in low density lipoprotein cholesterol और यह जो increase होगा that will be a slight increase तो अगर मेरा patient omega 3 fatty acid ले रहा है और उसके लेने से थोड़ा सा LDL का level बढ़ रहा है तो that is not an issue क्योंके मेरा patient statins भी ले रहा है या दूसरी anti hyperlipidemic drugs भी ले रहा है clear इसका एक फाइदा यह तो हो रहा है ना के triglyceride के level को यह क्या कर रहा है काम कर रहा है अच्छा अब जी omega 3 fatty acid आप लोग ने अकसर देखा होगा patients की prescription में लिखा होता है तो यह prescribed आपके पास product हो गई और बाज रोगों खुद ही देखो ना जाते हैं और इसको purchase कर लेते हैं तो यह OTC होगी over the counter product होगी आपके पास तो भई यह आपके पास over the counter और prescription दोनों categories के अंदर आता है यह आपके पास fish oil है आपको पता चला यह fish oil capsule में कौन सा capsule है soft gelatin capsule है ओके जी और आता कैसे यूजिली combination से में आता है नौर्मली combination में बहुत ज़्यादा combination में इस्तमाल हो रहा है यह supplement है और अच्छा अगर मैं बात कुछा मेरे जहन में आता है भी मैं क्यों product खरीदू महिंगी है ना तो मैं क्यों ना fish खा लूँ fish is good source तो भई अब इसमे में आ जाते हैं के जी मेरे पास मैं fish खाना चारी हूं लेकिन fish कितनी खाओं कि यह मेरा 4 gram पूरा हुजए 4 gram यहां पे जो आपके author ने लिखा सुने लिखा ने लिखा ने प्रॉक्सिमेटरी 4 grams लें तो 25-30% triglyceride level कम हो जाता है ठीक है अब जी यहां पे मैं आ जाता हूं मेर minimum यह combination आपने कितना लेना है minimum quantity will be 250 mg ठीक है you can go up to 4000 mg या कि बुक वाली बात आगी न 4 grams या बड़ी हद होगी you can take up to 5000 mg या 5 grams यूजरी लिखा हूआ मिलेगा you can take it from 250 to 4000 mg लेकिन भी मेरे पास क्लेम है कि मैं 4000 mg यूजरी लेकिन मेरे पास 25-30% triglyceride level कम होता है लेकिन मैं अगर 5000 पर भी चली जहूँ तो that is not issue इसे उपर हम नहीं जाते हैं क्यूंकि इसे इसे उपर और complications आजेंगी ना के low density lipoprotein भी तो इंक्रीस करता जा रही है तो यह चीज आप अगर मैं 4000 से उपर जाती हूं या मैं डोस बैसे भी बढ़ाती हूं this is better कि मैं अपने physician से consult करूं आपको पता ने lipid profile का पूरा test होता है फिर उसके accordingly हम लोग ने कोई food supplement यहां फिर medication लेनी है बचो अब जी मेरे जहन में आया क्यों ना मैं जी फिशी खालूं मैं क्यों अच्छा अब इसमें क्या है फिश मेरे पास जहन में सबसे पहला नाम आता है तूना फिश को भी कहते हैं तूना फिश कहें तूना फिश कहें भी कौन सी तूना फिश कहें भी दो फिश हैं that are very renowned के for the omega 3 fatty acid first one is the bluefin tuna fish second one is the yellowfin tuna fish मैं यहां बात करने जा रही हूं तूना फिश की तूना फिश की पहला मैंने आपको नाम दे दिया yellowfin tuna fish और second मैंने क्या नाम दिया that is the bluefin tuna fish अब जी मेरी तूना फिश में कितना मुझे omega 3 fatty acid मिलेगा suppose कर लो मैंने 100 grams of fish ली तो सबसे जादा richest source of जो मुझे omega 3 fatty acid इसवक्त मिल रहा है that is the bluefin यह मैंने दो आपके पास ले ली हैं fishes मैंने पास बच्चो tuna fish दोनों fishes मैंने ले ली 100 grams ठीक है 100 grams जब मैंने fish ले ली अब मैंने आपको बताया जो मेरे पास the richest source of omega 3 fatty acid है that is the bluefin ठीक है अब जी इसके अंदर कितना मुझे 100 gram के अंदर कितना gram मुझे omega 3 fatty acid मिलेगा that will be one point बहुत ही minute quantity में आपको बताने जाहरें फिर आपने मुझे 12 देखके बताने कि यह उसके accordingly क्या मैं फिश ले लूं यहां पिर मैं अपनी ड्रग ले लूं ठीक है मेरे पास 1.5 grams omega 3 fatty acid होता है 100 gram fish के अंदर ठीक है और यह maximum यह मेरे पास जो है ना bluefin यह richest source है मेरे पास omega 3 fatty acid का मैं yellowfin की बात करूं तो उसके अंदर मेरे पास कितना है that is only 0.3 grams और मुझे dose कितनी चाहिए थी अगर मैंने 25 to 35 30 percent में triglycide level लो करना है 4000 mg 4 grams तो इसके अंदर कितना है just 1.5 gram तो जाहरे तो मुझे तो अपने finished product ही लेनी पड़ेगी ना जिसके अंदर मुझे मेरी EPA और DHA मिल जाएगा clear बच्वो अब slide के अंदर आपके mention है that is icosapentaethyl classification में यही तीसरा नाम लिखा था ना icosapentaethyl यहाँ पे lines के उपर गार करना यहाँ पर mention है icosapentaethyl is prescription product अच्छा जी prescription product क्यों है यह आपके पास highly purified prescription form है EPA का इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको क्या मिल रहा है EPA मिल रहा है ओके अब जी आपका doctor यह आपको subscribe करेगा और यह आपके triglyceride level को product कम कर देगी main significance इसका क्या है यह आपके low density lipoprotein cholesterol के level को नहीं बढ़ाती वह combination बढ़ा रहा था ना यह नहीं बढ़ाती अब भी इसकी dose भी मैंने कितनी लेनी है वही जो मेरे होगी इसके पास जो आपके approved dose आ रही है that is four grams per day वह भी मैं पहले आपको जो कह थी ना के four grams four grams that was also per day according to per day था ठीक है इसकी भी आपने अकसर लोगों को देखने है दिल में दिन में एक प्रिस्क्रिप्शन प्रोड़क्ट है मैंने इस्तमाल कब करनी है जब आपका ट्राइग्लिसराइड लेवल विल बी कब बैन योर ट्राइग्लिसराइड लेवल बी ग्रेटर देन और एक्वर्टू 500 मिली ग्राम पर डेसी लीटर ब्लड के ब्लड टेस्ट ही करते है ना गुलुकोस के टेस्ट पर डेसी लीटर आ रहा था ना यूनट ठीक है जी यह मेरे पास आ गया कि मैंने अपनी यह प्रिस्क्रिप्शन प्रोड़क्ट इस्तमाल करनी कब है अब आगे जी अच्छा खाया गया है इस प्योरीफाइड प्रोड़क्ट का आइकोसा पेंट इथाईल का कौन सा ब्रेंड है विसेपा ठीक है विसेपा इसके अंदर क्या है आइकोसा पेंट इथाईल है कैपस्यूल है देखने से क्या लग रहे हैं सौफ्ट चैलाटिन कैपस्यूल है marketed by which company amarin amarin ओके जी और इस bottle के अंदर कितने capsules है 120 capsules है एक capsule का weight कितना इदर mention है 1 gram यानि कि 1000 miligram ठीक है जी यह आपके पास आगया बच्चो next में mention है slide में आपकी कि आपके यह जो mega 3 fatty acids है आप इसको combination में देते है you will take it as an adjuant adjuant means combination में देने दूसरे lipid lowering drugs के साथ for example statins के साथ और यहां पे author ने लिख दिया आपने देने का भी है यह omega 3 omega 3 का लिख है ना जब आपके patient का triglyceride level is above 5000 miligram per deciliter पर practice में ऐसा नहीं है ठीक है practice में आपका अब हम रिपोर्ट स्टडी करेंगे उसकंदर देखेंगे मेरे patient का जी अगर triglyceride level 200 भी है ना miligram per deciliter तब ही वह omega 3 fatty acids इस्तमाल का रहा है ठीक है क्योंको इसका फाइदा हो रहा है अच्छा और उसमें भी वह dose कॉन से वाली इस्तमाल का रहा है थाउजन्द मिली ग्राम ली ठीक है थाउजन्द मिली ग्राम ली डोस इस्तमाल करें इस पूरी प्रोफाइल को भी हम स्टडी करेंगे अपने लैब वर्क में बच्चो अब जी इदर आगे लिखा है कि author ने कह देए यह खाली अब यहां सिर्फ और सिर्फ ओमेगा-3 की बात करें अगर मैं खाली हूँ मेगा-3 fatty acids दो ना तो मैं कार्डियो एस्कुलर पेशन्ट में यह morbidity, mortality में कोई effect नहीं करता यानि कि पेशन्ट में मरने है तो उसमें मर के ही रहना है ठीक है उसका प्लेक बिल्ड अप होने तो होने author actually यह कहने चाह रहा है कि आप ओमेगा-3 fatty acids इस्तमाल करें लेकिन ओमेगा-3 fatty acids दूसरी anti-hyper-lipidemic drugs के साथ इस्तमाल करें next slide में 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 पस एक hospital की study है इसके अपका patient omega-3 fatty acids ले रहा है with the other anti-hyper-lipidemic drugs और जब आप इसको as an adjuant as a combination therapy देते हैं then this is effective ठीक है ऐसा नहीं कि मेरे पस patient आए खाली और खाली मैंने इसको यह दे दी no